Hello Dosto My Name is VIKASH KUMAR. आज के वीडियो में सीखेंगे कि passport size photo कैसे बनाते हैं और passport size photo एडिट कैसे करते हैं। दोस्तों, अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। दोस्तों, अगर आपके पास लैपटॉप या कंप्यूटर है तो आप घर बैठे ही passport size photo बनाना सीख सकते हैं। अगर passport size photo आपको नहीं बनाने आता है तो ये वीडियो शुरू से लास्ट तक देखिए, आपको फोटोशॉप में passport size photo बनाना आ जाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको सिखाते हैं कि फोटोशॉप में passport size photo कैसे बनाते हैं। दोस्तों, अगर आपके पास लैपटॉप या कंप्यूटर है, उसमें जो कोई भी फोटोशॉप है उसे ओपन कर लेना है। फोटोशॉप ओपन करने के लिए यहाँ पे देखिए, यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक करेंगे। स्टार्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे सर्च करेंगे फोटोशॉप। यहाँ पे फोटोशॉप लिखे, यहाँ पे देखिए मेरे पास Photoshop 7.0 है, वो आ चुका है। हम यहाँ पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद देखिए मेरा Photoshop 7.0 ओपन हो रहा है। फोटोशॉप ओपन होने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। आपको यहाँ पे फोटो ओपन कर लेना है। फोटो ओपन करने के लिए तीन तरीका बताते हैं, तीनों यूजफुल होगा, मतलब तीनों से आप फोटो यहाँ पे ओपन कर सकते हैं। सबसे पहला तरीका है, आपको यहाँ पे डबल क्लिक करना है तो आपका फाइल मेनू का डायलॉग बॉक्स खुलकर ओपन हो जाएगा। इसको कट कर देते हैं। दूसरा तरीका है, आपको फाइल पे जाना है और यहाँ पे लिखा है ओपन, इस पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ से भी अपना फोटो सेलेक्ट करके ओपन कर सकते हैं। यहाँ से इसको भी हटाते हैं। तीसरा तरीका है, आप यहाँ से फोटोशॉप को मिनिमाइज कर दीजिए, फोटो पर क्लिक करिए, जहाँ पे आपका फोटो है वहाँ पे ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद फोटो पर क्लिक कीजिए। फोटो पर क्लिक करने के बाद ड्रैग एंड ड्रॉप करके फोटोशॉप में लाकर छोड़ देना है, तो आपका फोटो ओपन हो जाएगा। जब फोटो आपका फोटोशॉप में ओपन हो जाए तो यहाँ पे देखिए, इस पे क्लिक कीजिएगा तो आपका फोटो फुल स्क्रीन में हो जाएगा। इस पे हम क्लिक किए तो फोटो मेरा फुल स्क्रीन में हो चुका है। अब इस फोटो को हम लोग सबसे पहले क्रॉप करेंगे। क्रॉप करने के लिए क्रॉप टूल का यूज करेंगे। क्रॉप टूल का शॉर्टकट की सी है, कीपैड से सी प्रेस करेंगे तो क्रॉप टूल सिलेक्ट हो जाएगा। नहीं तो टूल बार में देखेंगे तो यहाँ पे क्रॉप टूल बना है, इस यहाँ पे देखिए, इस पे हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद फोटो का साइज डाल देंगे। फोटो का साइज डाल कहाँ पे डालेंगे, हमने क्रॉप टूल पर क्लिक किया, ऊपर में देखिए यहाँ पे तीन बॉक्स दिया है, विड्थ हाइट रेजुलेशन। इसमें हम लोग को फोटो का साइज डालना है। फोटो को साइज होता है 1.2 इंच विड्थ में डालिएगा, हाइट में डालिएगा 1.4 इंच, रेजुलेशन डालिएगा 300। ये तीनों कॉलम फिल करने के बाद आप यहाँ पे कुछ इस तरह से क्रॉप टूल से सिलेक्शन बना लीजिएगा। जब क्रॉप टूल से ऐसा सिलेक्शन बन जाए तो आपको कीपैड में इंटर का बटन है उसे दबा देना है, तो आपका फोटो क्रॉप हो जाएगा। क्रॉप करने के बाद इस फोटो को सबसे पहले हम बैकग्राउंड चेंज करेंगे। अगर आपको फोटो में बैकग्राउंड चेंज करना है तो बैकग्राउंड चेंज कर लीजिएगा, नहीं तो यहाँ से भी आप अपना फोटो को प्रिंट निकाल सकते हैं। अगर बैकग्राउंड में एक कलर फील हो तो, नहीं तो ढेर सारा जैसे कि घर है बगीचा है, पेड़ है, इसको हट, मतलब हटाना चाहते हैं तो बैकग्राउंड कैसे रिमूव करते हैं वो सीख लेते हैं। देखिए हम यहाँ पे सबसे पहले फोटो को बड़ा करेंगे। फोटो बड़ा करने के लिए कंट्रोल के साथ में प्लस दबाएंगे तो फोटो बड़ा होगा और कंट्रोल के साथ में माइनस दबाएंगे तो फोटो छोटा होगा। बैकग्राउंड चेंज करने के लिए हम लोग यहाँ पे पेन टूल का यूज करेंगे। पेन टूल का शॉर्टकट की पी है, कीपैड में पी प्रेस करेंगे तो पेन टूल सिलेक्ट हो जाएगा, नहीं तो टूल बार में देखिए यहाँ पे पेन टूल बना है, इस पे हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद ऊपर में देखिए दो बॉक्स दिखाई दे रहा है, एक खाली बॉक्स बना है और एक बॉक्स में पेन लगा है। तो जिस बॉक्स में पेन लगा है उस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद उसके ही बगल में एक पेन है और एक पेन पे थोड़ा सा टेढ़ा मेढ़ा लाइन बना है, उसको सिलेक्ट नहीं रखना है, केवल जहाँ पे पेन बना है उसको सिलेक्ट रखना है। और सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे पेन टूल से सिलेक्शन बना लेना है। एक साइड में क्लिक कीजिएगा और फोटो को साइड साइड में क्लिक करते जाइएगा तो आपका सिलेक्शन बनता जाएगा। दोस्तों अगर आपको पेन टूल से सिलेक्ट करते समय कुछ एरिया गलती से सिलेक्ट हो जाए जिसे आप सिलेक्ट करना नहीं चाहते हैं और सिलेक्ट हो जाता है तो उसे बैक जाने के लिए देखिए हमने यहाँ पे इधर की साइड में सिलेक्शन बना दिया है। इसे बैक जाने के लिए हम लोग कंट्रोल अल्ट जेड प्रेस करेंगे। कंट्रोल अल्ट जेड प्रेस किए तो ये बैक चला गया। तो बैक जाने के लिए हम लोग कंट्रोल अल्ट जेड का उपयोग करते हैं। चलिए तो आगे का सिलेक्शन बना लेते हैं। कुछ इस तरह से आपको भी सिलेक्शन बना लेना है। अगर आप फोटो को नीचे ऊपर करना चाहते हैं, अभी तो मेरा फोटो बड़ा है, अब हम फोटो को नीचे करना चाहते हैं चाहे ऊपर करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे। कीपैड में आपका एक स्पेस का बटन होगा जो सबसे बड़ा होगा, उससे दबाए रखना है और माउस के लेफ्ट बटन क्लिक करके नीचे की साइड में कीजिएगा तो आपका फोटो नीचे चला जाएगा। और फिर स्पेस का बटन दबाकर माउस के लेफ्ट बटन क्लिक करके ऊपर की साइड में कीजिएगा तो फोटो आपका ऊपर चला जाएगा। तो हम यहाँ पे सिलेक्शन बना लेते हैं। नीचे ऊपर करने के लिए आपको स्पेस का बटन दबाए रखना है और माउस के लेफ्ट बटन क्लिक करके ऐसे ऐसे कीजिएगा तो आपका फोटो जहाँ मन तहाँ हो जाएगा। तो चलिए आगे का सिलेक्शन बना लेते हैं। दोस्तों अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि वो भी फोटोशॉप में फ़ोटो एडिट करना, passport size photo बनाना सीख सकते हैं। तो हम यहाँ पे आगे की सिलेक्शन बना लेते हैं। मिलते हैं थोड़ी देर के बाद। वीडियो को थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर देते हैं। फोटो को छोटा कर लेंगे। फोटो को छोटा करने के बाद जहाँ से सिलेक्शन बनाना स्टार्ट किए थे वहीं पे ले जा कर के क्लिक कर देंगे। तो हमने यहाँ पे सिलेक्शन फोटो का बना लिया है। अब वहाँ पे ले जा कर के क्लिक करना है जहाँ से हमने फोटो का सिलेक्शन बनाना स्टार्ट किए थे। तो जहाँ से स्टार्ट किए थे वहाँ पे ले जा कर के क्लिक करने के लिए हम लोग ऊपर की साइड से ले जाएंगे और वहीं पे ले जा कर के क्लिक कर देंगे। तो कुछ इस तरह से पेन टूल से आपका पाथ बन कर के तैयार हो जाएगा। अभी हम लोग का पेन टूल से पाथ बनकर तैयार हुआ है, मतलब कि एक सिलेक्शन के रूप में एक चिन्हा बन गया है। अब इसे हम लोग सिलेक्शन टूल में बदलने के लिए क्या करेंगे, कंट्रोल दबाएंगे और इंटर प्रेस कर देंगे, कंट्रोल और इंटर। तो देखिए पहले मेरा पाथ था, अभी सिलेक्शन टूल में बदल चुका है। जहाँ जहाँ हमने सिलेक्शन बनाया हुआ है वहाँ सिलेक्ट हो गया है, कुछ एरिया छूट भी गया है। देखिए यहाँ पे भी वाइट है और यहाँ पे भी थोड़ी सी वाइट है, तो इसको भी हम लोग साथ में सिलेक्ट करेंगे और फिर बैकग्राउंड को चेंज करेंगे। यहाँ पे देखिए ये लासो टूल है, लासो टूल पे राइट क्लिक करना है। यहाँ पे देखिए तीन टूल बना है, magnetic lasso tool, polygon tool और लासो टूल। तो हम लोग यहाँ पे जो बीच वाला टूल है उसको सिलेक्ट करेंगे, पॉलीगन लासो टूल। तो इस पे हम लोग क्लिक करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद ऊपर में यहाँ देखिए फेदर लिखा है, फेदर में हम लोग जीरो डालेंगे, जीरो फेदर में जीरो डालना है। फेदर में जीरो डालने के बाद शिफ्ट को दबाए रखेंगे और शिफ्ट दबाने के बाद जहाँ जहाँ एरिया सेलेक्ट करना है वहाँ वहाँ पे क्लिक कर देंगे। एक बार शिफ्ट दबाना है और माउस के लेफ्ट बटन क्लिक करके वहाँ पे क्लिक कर देना है और छोड़ देना है शिफ्ट बटन को। कुछ इस तरह से जहाँ से सिलेक्शन बनाना स्टार्ट किए थे लासो टूल से, वहीं पे ले जा करके इसको भी क्लिक कर देना है। तो देखिए यहाँ पे भी सिलेक्शन बन चुका है और थोड़ा सा यहाँ पे भी बनाना है। तो फिर शिफ्ट दबाएंगे और यहाँ का भी एरिया सिलेक्ट कर लेंगे। देखिए मेरा बैकग्राउंड तो सिलेक्ट हो चुका है। अब इस बैकग्राउंड में हम लोग कलर फिल करेंगे। कलर फिल करने के लिए सबसे पहले हम लोग कलर को सिलेक्ट करेंगे। कलर कहाँ पे सिलेक्ट करेंगे चलिए देखते हैं। यहाँ पे देखिए एक ब्लैक कलर है और एक वाइट कलर है। जहाँ पे व्हाइट कलर है उस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ से हम लोग बैकग्राउंड का कलर सिलेक्ट करेंगे। बैकग्राउंड में कलर डालेंगे हम लोग ब्लू। ज़्यादातर फोटो में कलर ब्लू यूज होता है, हम लोग यहाँ पे ब्लू सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे ओके प्रेस कर देंगे। तो देखिए एक ब्लू है और एक ब्लैक है। बैकग्राउंड का कलर तो हम लोग सेलेक्ट कर लिए हैं। अब बैकग्राउंड में कलर फिल करेंगे। बैकग्राउंड में कलर फिल करने के लिए कंट्रोल को दबाएंगे। कंट्रोल दबाने के बाद बैक स्पेस दबा देंगे तो बैकग्राउंड में कलर फिल हो जाएगा। अब ये जो सिलेक्शन टूल चल रहा है इसको हटाने के लिए हम लोग कंट्रोल के साथ में डी प्रेस करेंगे, कंट्रोल डी। तो ये मेरा सिलेक्शन टूल हट चुका है। अब इस फोटो पर थोड़ी सी लाइट बढ़ाएंगे। लाइट बढ़ाने के लिए मतलब कि थोड़ी सी फोटो को गोरा करेंगे। तो फोटो को गोरा करने के लिए हम लोग इमेज पे जाएंगे, एडजस्टमेंट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे लिखा है कर्व, जिसका शॉर्टकट की कंट्रोल एम है। अगर कीपैड से आप कंट्रोल एम भी प्रेस करते हैं तो कर्व का डायलॉग बॉक्स जो होता है कर्व का, वो खुलकर ओपन हो जाएगा। मतलब कि जो लाइट बढ़ाता है घटाता है वो कंट्रोल एम दबाने से खुलकर ओपन हो जाएगा। नहीं तो हम लोग कर्व पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए एक लाइन बना है। इस लाइन को हम ऊपर की साइड में करेंगे तो फोटो में लाइट आएगा, नीचे की साइड में करेंगे तो फोटो डार्क होगा, मतलब कि फोटो काला होगा। तो हम फोटो में लाइट बढ़ाना चाहते हैं तो ऊपर की साइड में करेंगे, इतना रखेंगे। यहाँ पे देखिए आरजीबी लिखा हुआ है, इस पे क्लिक करेंगे। आरजीबी पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे चार ऑप्शन दिखने के लिए मिल रहा है, आरजीबी, रेड, ग्रीन, ब्लू।
रेड को सिलेक्ट करके अगर इस वाले लाइन को हम ऊपर की साइड में करते हैं तो फोटो मेरा लाल हो जाएगा। ग्रीन को सिलेक्ट करके इस वाले लाइन को ऊपर की साइड में करेंगे तो फोटो मेरा पहले पीला होगा, पीला हरा होगा और बाद में नीचे करेंगे तो ये फोटो मेरा गुलाबी हो जाएगा। नीचे में है ब्लू, अगर ब्लू पर क्लिक करके हम इस वाले लाइन को छेड़ते हैं तो मेरा फोटो ब्लू हो जाएगा और नहीं तो रेड हो जाएगा। ऊपर में लिखा है आरजीबी, इस पे क्लिक करके हम इस वाले लाइन को छेड़ेंगे तो ये तीनों कलर को साथ में बढ़ाएगा और तीनों कलर को साथ में घटाएगा। तो हम यहाँ पे किसी कलर को नहीं छेड़ेंगे, केवल आरजीबी को छेड़ेंगे ताकि तीनों कलर साथ में बढ़ाए और तीनों कलर साथ में बढ़ाए। इतना रखेंगे, ओके प्रेस कर देंगे। देखिए मेरा फोटो में तो लाइट आ चुका है। अब इसको हम, हम थोड़ी सी सिलेक्टिव कलर से मिला लेंगे। सिलेक्टिव कलर से मिलाने के लिए हम लोग फिर इमेज पे जाएंगे। इमेज पे जाने के बाद एडजस्टमेंट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे लिखा है सिलेक्टिव कलर, इस पे हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे चार ऑप्शन दिखने के लिए मिलेगा, श्याम, मेजेंटा, येलो, ब्लैक। ये जो नीचे में ब्लैक लिखा है इसको हम प्लस की ओर करेंगे तो फोटो मेरा व्हाइट होगा। अगर हम इस वाले ब्लैक को जो डॉट बना है ये वाला, इसको माइनस की ओर करेंगे तो फोटो में डार्कनेस आएगा। देखिए मेरा फोटो कैसा हो गया। अगर इस वाले डॉट को हम प्लस की ओर करते हैं तो फोटो मेरा व्हाइट होगा, मतलब फोटो गोरा होगा। इतना रखेंगे, रेड पे क्लिक करेंगे और नीचे में फिर देखने के लिए मिलेगा ब्लैक, और ब्लैक का एक आइकन भी बना होगा ब्लैक कलर का, उस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इस वाले डॉट को फिर माइनस की ओर करेंगे तो आंख हेयर डार्क हो जाएगा। इतना रखेंगे और ओके प्रेस कर देंगे। देखिए मेरा passport size photo बनकर तैयार हो चुका है। छः चार के पेज पे आठ फोटो बनाएंगे। छः चार के पेज पे आठ फोटो कैसे बनाते हैं चलिए सीख लेते हैं। सबसे पहले चार गुना छः का एक पेज लेंगे। चार गुना छः का पेज लेने के लिए फाइल पे जाएंगे। फाइल पे जाने के बाद न्यू लिखा है, न्यू पर क्लिक करेंगे, नहीं तो इसका शॉर्टकट की कंट्रोल एन है। कीपैड से कंट्रोल एन भी प्रेस करेंगे तो न्यू पेज लेने के लिए डायलॉग बॉक्स खुलकर ओपन हो जाएगा। हम यहाँ पे न्यू पर क्लिक करेंगे। क्लिक किए, यहाँ पे देखिए कस्टम लिखा है और इसके ही बगल में प्रेजेंट साइज लिखा है। पेज का साइज लेना है वो यहाँ पे क्लिक करके यहाँ से सिलेक्ट करिएगा। तो हम यहाँ पे चार गुना छः का पेज सिलेक्ट करते हैं और यहाँ पे ओके प्रेस कर देंगे। देखिए मेरा चार गुना छः का एक पेज तो आ चुका है। इस पे आठ फोटो बनाने के लिए हम लोग इस पेज को रोटेट करेंगे। मतलब कि अभी ये फोटो लैंडस्केप में है, खड़ा है, इसको हम लोग पट करेंगे तो उसको लैंडस्केप बोलते हैं। तो लैंडस्केप में करने के लिए पेज को सिलेक्ट करेंगे। पेज सिलेक्ट करने के बाद इमेज पे जाएंगे और यहाँ पे लिखा है रोटेट कैनवास, इस पे क्लिक करके नब्बे सी डब्ल्यू पे क्लिक कर देंगे तो ये मेरा पेज रोटेट हो चुका है, मतलब कि पेज मेरा लैंडस्केप में हो चुका है। अब यहाँ पे मूव टूल सेलेक्ट करेंगे। मूव टूल देखिए टूल बार में यहाँ पे बना है, इस पे हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद फोटो पर क्लिक करेंगे। फोटो पर क्लिक करने के बाद पेज पे ले जा करके छोड़ देंगे तो मेरा फोटो पेज पे आ चुका है। अब इस पेज को हम लोग फुल स्क्रीन में करेंगे। फुल स्क्रीन में करने के बाद करने के लिए इस वाले बॉक्स पे क्लिक करेंगे तो मेरा फोटो फुल स्क्रीन में हो जाएगा। अब इस फोटो को एक साइड में करेंगे। एक साइड में कर लिए, थोड़ा सा समझ लीजिए।
देखिए ये लेयर पैनल है। लेयर पैनल में एक बैकग्राउंड है और एक लेयर वन बना है। जो लेयर वन है ये मेरा फोटो है और जो यहाँ पे बैकग्राउंड है ये मेरा पेज का बैकग्राउंड है, उजला जो दिखाई दे रहा है वो मेरा बैकग्राउंड बना हुआ है। तो लेयर वन है उसको सिलेक्ट रखेंगे। ये मेरा ब्लू है लेयर वन, तो ये सिलेक्ट है और ये जो नीचे में खाली दिखाई दे रहा है सिलेक्ट नहीं है। तो हम यहाँ पे फोटो पर क्लिक किया, लेयर पैनल को थोड़ी सी साइड कर देते हैं। देखिए ये मेरा फोटो सिलेक्ट हो चुका है। सिलेक्ट होने के बाद शिफ्ट और ऑल्ट को दबाए रखना है। माउस के लेफ्ट बटन फोटो पर क्लिक कीजिएगा और ड्रैग एंड ड्रॉप कीजिएगा तो आपका दो फोटो बन जाएगा। इसी तरह से दो फोटो और बनाएंगे। शिफ्ट और ऑल्ट को दबाए रखना है, दो फोटो और बना लेते हैं। अब शिफ्ट और ऑल्ट को छोड़ देना है। शिफ्ट और ऑल्ट छोड़ने के बाद देखिए लेयर में ढेर सारा लेयर बन चुका है और नीचे में एक बैकग्राउंड का बैकग्राउंड है। ऊपर में चार लेयर फोटो का है और नीचे में एक बैकग्राउंड है। ये जो चारों लेयर फोटो का है सभी को सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के लिए आंख के बगल में एक बॉक्स दिखाई दे रहा है। यहाँ पे यहाँ पे आंख बना है, उसके बगल में एक बॉक्स बना है, उस पर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे दो बॉक्स और खाली है, उस पर भी क्लिक कर देंगे। ये देखिए मेरा फोटो सिलेक्ट हो चुका है। फोटो सिलेक्ट होने के बाद लेयर पे चले जाएंगे और यहाँ पे करेंगे मर्ज लिंकेड। मर्ज लिंकेड का शॉर्टकट की कंट्रोल ई है। कीपैड से अगर कंट्रोल ई प्रेस करते हैं तो ये सारा लेयर मर्ज हो जाएगा। मर्ज का मतलब ये होता है कि सभी लेयर मिलकर एक लेयर बन जाएगा। हम यहाँ मर्ज लिंकेड पे क्लिक कर देंगे। देखिए पहले यहाँ पे पांच लेयर था, अभी दो लेयर बन चुका है। मतलब कि ये जो चारों लेयर है एक बनकर तैयार हो चुका है। फिर शिफ्ट और ऑल्ट को दबाएंगे, फोटो पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद नीचे की साइड में ड्रैग एंड ड्रॉप कर देंगे। तो ये मेरा आठ फोटो बनकर तैयार हो चुका है। यहाँ पे भी देखिए तीन लेयर बन चुका है, दो लेयर फोटो का और एक बैकग्राउंड है। फिर इसी तरह से लेयर को सिलेक्ट करेंगे, आँख के बगल में एक बॉक्स बना है उस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद लेयर पे जाएंगे और यहाँ पे मर्ज लिंकेड कर देंगे। तो यहाँ पे दो लेयर फिर बनकर तैयार हो चुका है। फोटो पर क्लिक करेंगे और फोटो पर क्लिक करने के बाद फोटो को थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे ताकि पेज पे अच्छा तरह से सेट हो जाए। फोटो बड़ा करने के लिए कंट्रोल के साथ में टी प्रेस करेंगे, कंट्रोल टी और शिफ्ट दबाएंगे। शिफ्ट दबाने के बाद माउस के लेफ्ट बटन क्लिक करके एक कोने से तीर देंगे तो ये फोटो मेरा बड़ा हो जाएगा और पेज पे अच्छी तरह से सेट भी हो चुका है। अब यहाँ पे हम लोग इंटर प्रेस करेंगे। इंटर प्रेस करने के बाद इस फोटो में स्ट्रोक लगाएंगे, मतलब कि किनारे किनारे एक लाइन लगाएंगे। लाइन लगाने के लिए एडिट पे जाएंगे। एडिट पे जाने के बाद यहाँ पे लिखा है स्ट्रोक, इस पे हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे विड्थ में डालना है टू पी एक्स, मतलब कि दो पी एक्स, तो दो पी एक्स डालेंगे। नीचे में लिखा है कलर, यहाँ पे हम लोग कलर अपना सिलेक्ट कर लेंगे। कलर रखेंगे रेड, ओके प्रेस करेंगे। यहाँ पे भी ओके प्रेस कर देंगे। तो ये मेरा फोटो में लाइन लगकर तैयार हो चुका है। दोस्तों अब इस पेज को हम लोग रोटेट करेंगे। रोटेट करने के लिए इमेज पे जाएंगे। इमेज पे जाने के बाद यहाँ पे रोटेट के डिवाइस पे क्लिक करेंगे और नब्बे सी डब्ल्यू पे क्लिक कर देंगे। तो ये मेरा पेज पहले जैसा था वैसा ही बनकर तैयार हो चुका है। अब इस जो पेज पे फोटो बनाया है इसको हम लोग प्रिंट निकालेंगे। प्रिंट निकालने के लिए कंट्रोल के साथ में पी दबाएंगे तो ऐसा डायलॉग बॉक्स खुलकर ओपन हो जाएगा। स्केल टू फिट मीडिया पे क्लिक करना है और यहाँ पे प्रिंट पे क्लिक करना है। प्रिंट पे क्लिक करने के बाद यहाँ से अपना प्रिंटर सेलेक्ट कर लीजिएगा। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे ओके प्रेस कर देना है। ये मेरा फोटो प्रिंट हो रहा है। दोस्तों इसी तरह से फोटो को एडिट करते हैं और passport size photo बनाकर प्रिंट निकालते हैं। दोस्तों अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE करें, वीडियो को लाइक करें और साथ ही अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आपको समझने में किसी प्रकार का दिक्कत हो तो आप हमें कमेंट कीजिए, हम आपको न्यू वीडियो में अच्छी तरह से फिर समझाएंगे। अगर आपको समझ में आ चुका है तो आप फिर भी कमेंट कीजिए कि हमको समझ में आ गया है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।